Hello everyone, welcome back to my YouTube channel instant education. So आज की इस वीडियो में हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, गेस व्हाट। सो यहाँ पर आप लोगों को टाइटल देखकर ही समझ में आ गया होगा कि आज हम लोग पढ़ने वाले हैं नंबर सिस्टम। ठीक है, नंबर सिस्टम का एक बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट पार्ट हम लोग आज के इस लेक्चर में कवर करने वाले हैं, जो कि बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है from every perspective, like from perspective of knowledge and specially from perspective of exams. ठीक है, तो ये वाले एग्ज़ाम्स में क्वेश्चंस बहुत फ्रीक्वेंटली आस्क रहते हैं, ऑफनली, uh, मतलब काफ़ी टीचर्स ये वाले क्वेश्चन को, uh, प्रिंट करते हैं कि यहाँ पर ये बाइनरी, uh, अरे यार इरेजर वाले ही था आई थिंक बारह अभी भी, वेट ओके वेट, हाँ, तो यहाँ पर, यहाँ पर binary, subtraction, binary addition, then division and then multiplication, इस तरीके से ये वाले सम्स जो हैं वो बहुत पूछे जाते हैं। तो आज हम लोग इसमें से ये वाला टॉपिक कवर करने वाले हैं। ठीक है, तो बेसिकली, अ, ये वाले, अ, टॉपिक को मैं अलग-अलग चार भागों में डिवाइड करूँगी। ठीक है, चार, जिसमें एक में subtraction, addition, division and multiplication. आज के लेक्चर में हम लोग करेंगे एडिशन वाला पार्ट कवर। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं फिर हम लोग बिना टाइम वेस्ट किए। ठीक है, तो यहाँ पर देखते हैं हम लोग। ओके, तो यहाँ पर अगर मैं बोलूँ Binary Addition करना कैसे है, क्या है, अ, क्या ये सिंपल है या हार्ड है, तो मैं कहूँगी कि भाई बहुत सिंपल है। अगर आपको बाइनरी के कुछ रूल्स आते हैं तब ज़्यादा सिंपल रहेगा ये, अदरवाइज़ अगर अभी मैं आपको समझाऊंगी तो भी बहुत सिंपल हो जाएगा कि मैं आपको पूरा समझाऊंगी। ठीक है, तो बेसिकली यहाँ पर अगर मैं बात करूँ बाइनरी की, तो ये बाइनरी क्या है भाई? तो बाइनरी एक ऐसा नंबर है जो इंक्लूड करता है सिर्फ दो सिंबल या दो डिजिट को, जो होते हैं ज़ीरो एंड वन। मतलब इसका जो रेडिक्स होता है, रेडिक्स आपको मालूम होना चाहिए, it is the base of a specific number system. तो यहाँ पर इसका जो बेस है वो है टू, क्योंकि इसमें सिर्फ दो ही, अ, सिंबल्स रहते हैं, दो ही बिट्स रहते हैं। इसको हम लोग सिंबल नहीं, इसको एक्चुअली हम लोग बिट्स कहते हैं, अगर आपको मालूम होगा तो। यहाँ पर एक होता है ज़ीरो, एक होता है वन, तो ये चीज़ इसी में घूमती रहती है। ठीक है, तो यहाँ पर आपको मालूम होना चाहिए कि इसको रिप्रेजेंट करते हैं हम लोग टू के फॉर्म में, क्योंकि इसके टू हैं, तो यहाँ पर two raise to zero, two raise to one, two raise to two, two raise to three. ठीक है, अब यहाँ पे टू रेस टू ज़ीरो जो होता है वो होता है one, two raise to one होता है two, two raise to two होता है फोर, टू रेस टू थ्री होता है एट। तो यहाँ पर eight four two one is the most important and the most famous sequence to be learn in the binary डेसिमल्स नंबर ठीक है? तो यहाँ पर ये जो बाइनरी है, इसका सीक्वेंस याद करके रखना है एट फोर टू वन ठीक है? तो यहाँ पर टू जो होता है, ये जो यहाँ पर ये नंबर दिख रहा है, इसको हम लोग रेडिक्स बोलते हैं, ठीक है? तो इतनी सब इतनी बात समझ में आ गई कि इसमें बाइनरी में जो हम लोग बात करेंगे, जो चर्चा करेंगे, वो सिर्फ दो ही डिजिट्स के बारे में करेंगे, वो है हमारा ज़ीरो एंड हमारा वन, ठीक है? तो ज़ीरो और वन का ही खेल है ये, ठीक है? तो अगर मैं कहूँ आपसे तो चलिए बताइए, यहाँ पर अगर मैं कहूँ कि ज़ीरो एंड वन है यहाँ पर, ठीक है, तो और ज़ीरो वन वन ज़ीरो, ठीक है, यहाँ पर है मेरे पास ज़ीरो वन वन ज़ीरो। तो यहाँ पे आपको बताना है कि ये कौन सा है। तो यहाँ पर ये एक्चुअली जो नंबर है वो बाइनरी में है। अगर मुझे इसी नंबर को डेसिमल में कन्वर्ट करना है तो एक्चुअली मैंने इस टॉपिक पे एक वीडियो बनाई हुई है, वो आप लोग को देखना चाहिए। तो यहाँ पर अगर मुझे डेसिमल में करना है तो मैं two raise to zero, two raise to one, two raise to two, two raise to three से इसको और इसको मल्टीप्लाई करूँगी, ये दोनों को ऐसा मल्टीप्लाई करूँगी मैं, ठीक है। तो यहाँ पर टू रेस टू ज़ीरो जो हो जाएगा, यहाँ पर ज़ीरो है तो anything divided by multiplied by zero is zero, so cancel. तो टू रेस टू वन जो होता है टू और टू इंटू वन टू, तो यहाँ पर हो जाएगा, यहाँ पर टू रेस टू फोर और यहाँ पर हो जाएगा एट। तो यहाँ पे प्लस करेंगे तो आएगा हमारा ट्वेल्व थर्टीन फोर्टीन आंसर आएगा, ठीक है। इस तरीके से होता है, ये सिंपल सी बाइनरी की चीज़ें हैं। लेकिन हम लोग देख रहे हैं इस लेक्चर में एडिशन, ठीक है। <clears throat> तो एडिशन कैसे करेंगे हम लोग? एडिशन करना इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. तो देखते हैं कि अब आपको समझ में आ गया होगा कि बाइनरी नंबर इस तरीके से दिखते हैं। सॉरी टू तो बिल्कुल भी नहीं आएगा क्योंकि यहाँ पर ये ऐसे ज़ीरो एंड वन का ही खेल है, मैंने पहले ही बता दिया था आपको ये बात, ठीक है। तो इतनी तो आपको चीज़ आई थिंक समझ में आ गई होंगी, ठीक है। अगर नहीं समझ में आई तो भी कोई टेंशन लेने की बात नहीं है यार, सबको टाइम लगता है, ठीक है। Nobody is perfect in this world, ठीक है। आपको सीखना है, आपको कुछ नहीं आता, बिल्कुल भी टेंशन मत लो, मैं सब चीज़ एक एक अच्छे से सिखाऊंगी। तो यहाँ पर हम लोग देखते हैं एडिशन करना। तो एडिशन का ही एक्चुअली वीडियो है तो एडिशन ही सीखेंगे, राइट। <laughs> ओके, तो यहाँ पर एडिशन, सो कुछ रूल्स होते हैं उसके लिए। तो यहाँ पर रूल्स जो है वो बहुत सिंपल है। सिंपल एडिशन जो होता है वैसा ही टाइप का एडिशन है। अगर मुझे करना है ज़ीरो वन को और ओके, तो आप सबसे पहले मैं ऐसी चीज़ बता दूँ तो ज़ीरो प्लस वन जो होता है ना वो होता है वन, और सॉरी वन प्लस ज़ीरो होता है वन, और यहाँ पर ज़ीरो प्लस वन होता है वो भी होता है वन, और आपका वन प्लस वन जो होता है वो मैं आपको अभी बता दूँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ज़ीरो, ओके वेट, यहाँ पे कुछ मैस हो गया है, यहाँ पे मैं आपको अच्छे से बता देती हूँ सब कुछ ड्रॉ व्रॉ करके करके, ठीक है, क्योंकि I want के सबको ना मतलब बहुत ही ज़्यादा बढ़िया से समझ में आए हर एक एक चीज़, ठीक है। ठीक है, ओके ओके तो यहाँ पर देख सकते हो आप सब लोग। ओके तो यहाँ पर जो हमारा पहला पहला रूल है, उसमें हम लोग करेंगे वन को ज़ीरो से प्लस। तो अगर बाइनरी में बात हो रही है हमारी, वन प्लस ज़ीरो करना है अगर मुझे तो मैं करूँगी वन प्लस ज़ीरो क्या होता है, वन होता है, सिंपल है, ठीक है। अब सेकंड में अगर मुझे ज़ीरो को वन से प्लस करना है तभी भी मेरा आंसर वन आएगा, है ना। अब अगर मेरे को करना है ज़ीरो और ज़ीरो को प्लस, तो मैं कर सकती हूँ, बिल्कुल कर सकती हूँ। ज़ीरो प्लस ज़ीरो क्या होगा, ज़ीरो ही आएगा, ठीक है। और अब जो मोस्ट इम्पोर्टेंट थिंग जो है वो है आपकी वन प्लस वन, ठीक है, वन प्लस वन। तो भाई अगर हम लोग सिंपल मैथमेटिक में देखेंगे तो यहाँ पर हमेशा हम लोगों ने सीखा है कि भाई वन प्लस वन जो होता है वो होता है हमारा टू, है ना, टू होता है। हमने बचपन से सीखा है, पहली दूसरी से सीखा है, हमने बहुत पहले से सीखा हुआ है कि भाई वन प्लस वन होता है टू, टू प्लस टू होता है फोर, फोर प्लस फोर होता है एट। ये तो हमें मालूम है, ये तो हम लोगों को मालूम ही है। बट हम लोग बाइनरी के बारे में बात कर रहे हैं, हम लोग बाइनरी लैंग्वेज को ध्यान में रखते हुए ये सब बातें कर रहे हैं, राइट। तो यहाँ पर आपको पता है eight four two one one one, अरे भाई आजा, वन, ठीक है। तो यहाँ पर अगर मुझे रिप्रेजेंट करना है एक टू नंबर को बाइनरी के फॉर्म में, तो मैं उसको क्या ऐसे रिप्रेजेंट करूँगी वन और ज़ीरो के फॉर्म में, बिल्कुल करूँगी। तो वैसे ही वन प्लस वन तो हमारा टू होता है, I am not denying this truth, ठीक है, मैं बिल्कुल भी डिनाई नहीं कर रही हूँ कि वन प्लस वन टू नहीं होता, लेकिन इस टू को ही मैं बाइनरी के लैंग्वेज में लिखूँगी। कैसे, वो मैं ऐसे लिखूँगी, यहाँ पर टू है, यहाँ पर वन है, यहाँ पर तो मैं ज़ीरो लगाऊँगी। अगर मैंने यहाँ पर भी वन लगा दिया, बेसिकली अगर मैं यहाँ पर भी वन लगा दिया तो ये थ्री हो जाएगा भाई। देखो ये वन है, यहाँ पर ये टू है, तो टू प्लस वन थ्री हो जाएगा। वन, वन और वन क्या रिप्रेजेंट करेगा, थ्री रिप्रेजेंट करेगा, और वन और ज़ीरो क्या रिप्रेजेंट करेगा, टू रिप्रेजेंट करेगा। अगर समझ में नहीं आया तो इसको रट्टा लगा लो, इसको पहले समझो, क्योंकि भाई आ, समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी नहीं समझ में आएगा तो कब समझ में आएगा, यू ओनली डिसाइड, ठीक है। तो यहाँ पर समझ लो इसको कि वन प्लस वन जो होता है वो टू होता है, ठीक है, ये सबको मालूम है। ओके, वन प्लस वन जो होता है वो होता है टू, लेकिन in the binary format it is one and zero, ठीक है। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, वन एंड ज़ीरो। तो येस, इतनी बात समझ में आ जानी चाहिए कि वन को प्लस करोगे वन के साथ तो आएगा one zero. Please don't pronounce is at ten, टेन मत बोलो इसको, ये वन ज़ीरो है, one zero, it's not ten, ठीक है, ये वन ज़ीरो है क्योंकि यहाँ पर ये ज़ीरो जो है रिप्रेजेंट कर रहा है ज़ीरो को और वन जो रिप्रेजेंट कर रहा है वो टू को, और टू पॉइंट ज़ीरो तो यहाँ पर हो गया टू। पॉइंट पॉइंट का चक्कर मत रखो, यहाँ पर एट फोर टू वन के मेथड से जाओ और यहाँ पर ज़ीरो है तो ज़ीरो और टू है, टू की जगह वन है, मतलब ये लॉजिक गेट है। यहाँ पर इतनी बात अगर आपने CS 2 पढ़ा होगा थोड़ा बहुत भी, तो यहाँ पर एक बात आपको मालूम हो जानी चाहिए थी, अगर नहीं मालूम है तो भी मैं बता देती हूँ कि ना आपका जो जो वन यहाँ पर मैं जो वन बोल रही हूँ, जो मैं ज़ीरो बोल रही हूँ, मैं वापस वन ज़ीरो बोल रही हूँ, ये सब सिर्फ वन ज़ीरो वन ज़ीरो कुछ ये नंबर्स नहीं है, ये एक्चुअली लॉजिक्स हैं, ये इनको हम लोग कहते हैं लॉजिक गेट्स, ठीक है, ये लॉजिक गेट्स हैं। और इनका मतलब क्या होता है, इनका मतलब ये नहीं कि एक दो तीन चार, चार लोग बैठे हैं, दो तीन खड़े हैं, ये सब नहीं है इसका मतलब। ये वन मतलब क्या होता है कि जो वोल्टेज की वैल्यू है, जो करंट की वैल्यू है, यहाँ पर, यहाँ पर जो करंट की वैल्यू है वो पॉजिटिव है, वो पॉजिटिव है, मतलब करंट जा रहा है, फ्लो कर रहा है। और वैसे ही ये जो ज़ीरो की वैल्यू है, ज़ीरो की वैल्यू जो होती है हमारी, वो इसका मतलब पता है क्या होता है, इसका मतलब होता है नो करंट, ठीक है, नो करंट, क्या तो उसके बीच में रेजिस्टर आ रहा है तो वो करंट पास नहीं हो रहा है, उसका मतलब है वोल्टेज जो हो रहा है वोल्टेज नेगेटिव में है, नेगेटिव इसको हम लोग ऐसे बोलते हैं, ठीक है। तो ये है इसका मतलब, ठीक है। अब तो आप I think के अब मैंने बहुत डीप में बता दिया है वन ज़ीरो का फिलोसफी क्या है, ठीक है, कि भाई ये वोल्टेज है, ये सिंपली नंबर नहीं है, लॉजिक गेट्स का इस्तेमाल करके OR gate, NOR gate, AND gate, NAND gate, ये हम लोग अपने you know convenient convenience के लिए यूज़ करते हैं ऐसा, ठीक है। वन अगर है मतलब ठीक है, बस करंट पास हो रहा है, टू है मतलब सॉरी ज़ीरो है मतलब करंट पास नहीं हो रहा है, समझा। तो यही है इसका मतलब, ठीक है। तो मतलब यहाँ पर जो ज़ीरो हो रहा है मतलब करंट नहीं है, वन हो रहा है तो मतलब करंट है, और उसको प्लस करें तो ऐसा आ रहा है, समझा इतना। और one plus one, one plus one जो है, वन प्लस वन बाइनरी के फॉर्म में कितना होगा, वन ज़ीरो होगा, क्योंकि यहाँ पर जो ज़ीरो है वो एट फोर टू वन के फॉर्म में अगर ज़ीरो है तो वो ज़ीरो ही है, और वन है तो मतलब वो टू के, मतलब टू की जगह पर वन आ रहा है, मतलब टू की जगह पर वन आ रहा है। सुन लो ध्यान से सुनो, टू की जगह पर वन आ रहा है मतलब क्या कि वो जो टू है वो पॉजिटिव है, उसका करंट जा रहा है, इसीलिए वो पॉजिटिव है, तो हम लोग उसको एज ठीक है उसको परमिट कर रहे हैं हम लोग और उसको आंसर में लिख रहे हैं, ठीक है, समझा इतना। I hope कि आप सब लोग वीडियो को शेयर करोगे क्योंकि बहुत मेहनत लग रही है, बहुत डीप में पढ़ाने हूँ, ठीक है। चलिए अब हम लोग कुछ एग्जाम्पल्स ले लेते हैं।
ओके तो चलिए ऐड करती हूँ मैं वन ज़ीरो वन वन को और ज़ीरो ज़ीरो वन ज़ीरो इन सबको मैं ऐड कर रही हूँ, ठीक है? तो यहाँ पर अगर मैं वन प्लस ज़ीरो करती हूँ तो मुझे वन मिलता है, वन प्लस वन करती हूँ तो मुझे टू मिलता है, लेकिन टू को हम किस के फॉर्म में लिखेंगे? ये देखो मैं हर उसमें लिख रही हूँ, इसको लिखेंगे हम लोग इसके फॉर्म में तो हो जाएगा टेन। अब भाई टेन जो है वो टेन है तो इधर आएगा। सिंपल मैथमेटिक्स के हिसाब से मैथ्स में आप लोग ने पढ़ा होगा कि कैरी सॉरी कैरी हाँ कैरी कैरी बिट। तो यहाँ पर जो, यहाँ पर ये जो बोल्ड वन है वो है कैरी बिट, हमारा वन कैरी बिट है। और यहाँ पर one plus zero zero, sorry one plus zero one, ठीक है, तो यहाँ पर आ जाएगा वन और वन प्लस ज़ीरो हो जाएगा वन। तो this is our answer one one zero one, ये हो गया हमारा answer. Simple easy easy peasy, ठीक है, इजी पीजी है क्या नहीं है यार, जल्दी बता दो। ठीक है, मैं इसको अच्छे से लिख देती हूँ। क्या है one zero one one, I think यही था ना answer. One plus zero zero, one plus zero one, one plus one two, तो वन ज़ीरो कैरी में आया, वन प्लस ज़ीरो वन और वन प्लस ज़ीरो वन। ठीक है भाई, सही है, बिल्कुल सही है। चलिए अब देखते हैं हम नेक्स्ट एग्जांपल को। ओके, तो अब हमारा नेक्स्ट एग्जांपल है one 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 zero one zero one, ठीक है, इसको हम लोग ऐड करते हैं। तो वन प्लस वन टू होता है, टू को हम लोग कैसे फॉर्म में लिखेंगे, वन ज़ीरो के फॉर्म में लिखेंगे, तो वन ज़ीरो आ गया। अब वापस से कैरी हो गया यहाँ पर, जो वन है ये कैरी हो जाएगा, ठीक है, इसको हम लोग कैरी बिट बोलते हैं, ठीक है, इसको हम लोग कैरी बिट बोलते हैं। जैसे वन ज़ीरो है तो यहाँ पर इसका जो वन है ना वो कैरी बिट में चला जाएगा। तो यहाँ पर वन प्लस वन टू होता है, तो यहाँ पर वापस से कैरी बिट में गया ये ऐसा। फिर यहाँ पर one plus one plus one, देखो अब आई ना चुनौती, अब आई ना चुनौती। ये चैलेंज है आप लोगों के लिए कि one plus one plus one कितना होता है। According to simple mathematics it is three, but how to represent three in binary numbers.
How to represent three in binary numbers. So you know that eight four two one three कैसा आएगा? थ्री कैसा आएगा? Logic gate one, logic gate one, one plus one two नहीं है भाई, यहाँ पर टू है ये और वन है ये, इन दोनों को प्लस करोगे तो थ्री आएगा। मतलब क्या इसको ही थ्री को मैं रिप्रेजेंट कर सकती हूँ इन वन एंड वन में फॉर्म के फॉर्म में। तो one plus one, one plus one plus one जो होगा वो हमारा होगा थ्री, एंड थ्री को ही अगर मैं बाइनरी के फॉर्म में रिप्रेजेंट करूँ तो वो होता है वन एंड वन, ठीक है। तो यहाँ पर आ जाएगा one one and one plus one two होता है, लेकिन टू को लिखते हैं one zero. This is called as addition of binary numbers. चार है हमारे सिग्निफिकेंस, वन जो है वन, वन जो है वो हमारा एंड अराउंड कैरी होगा। एंड अराउंड कैरी में बेसिकली क्या होता है, क्या होता है, क्या होता है, ओ गॉड ये इतना क्यों सिलेक्ट होता है बस, I don't know, इसका प्रॉब्लम है कुछ तो। चलो सही है। अ, ये जो, अ, वन है ना यहाँ पर, इसी, इस, ये होता है एंड अराउंड कैरी, ये सी। तो एंड अराउंड कैरी पता हम इसको कैसे करते हैं, one zero one one, zero one zero zero और इसको वन में ऐड करेंगे तो यहाँ पर आई थिंक आपको दिख नहीं रहा होगा, हाँ one zero plus one one zero one zero, तो ये आंसर आया है zero one zero one. And around carry अभी नहीं समझा, कोई बात नहीं है, इसको, अ, इसको अभी रहने दो आप लोग के लिए। अभी आप लोग अभी अगर आप नए नए सीख रहे हो तो आप लोगों को ये इतने में ही समझ में आ जाना चाहिए, ठीक है। सो आई होप कि सबको समझ में आ गया होगा। बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो थी ये वाली, और जिसको समझ में आया भाई उसकी तो बहुत ज़्यादा बल्ले बल्ले है, क्योंकि आपने कॉन्ग्रेचुलेशन, आपने अच्छे सीखा है और ट्राई किया है कि आप सब चीज़ को समझो, ठीक है। आपने ये बहुत अच्छे से ट्राई किया है और यहाँ पर आपको मालूम होना चाहिए कि one plus one plus one को हम लोग थ्री लिखते हैं, लेकिन थ्री को हम लोग बाइनरी के फॉर्म में कैसे लिखते हैं वो होता है, किधर लिखा है, किधर लिखा है मैंने, यहाँ पर, यहाँ पर ये देखो, ये देखो, ये one plus one plus one होता है थ्री, और थ्री को लिखते हैं वन वन, ठीक है, ये, ठीक है। ले लो भाई स्क्रीनशॉट ले लो सब चीज़ का।
Binary addition, ठीक है। So yes, thank you so much for watching this video. Next वाले वीडियो में हम लोग करेंगे नंबर सिस्टम का ही चीज़ by instant education, as you guys know कि वही है चैनल का नाम। तो यहाँ पर हम लोग नेक्स्ट वीडियो में subtraction करेंगे, उसके बाद multiplication, सॉरी उसके बाद division करेंगे। भाई division की जो वीडियो है वो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होने वाली है, ठीक है। तो भाई यहाँ पर हम लिख हम लिख देते हैं that it is important. Oh no, किधर आया भाई हमारा इम्पोर्टेंट? चलो कोई बात नहीं, यहाँ पर ये इम्पोर्टेंट है बहुत ज़्यादा, तो आप लोगों को Binary Addition करना होगा बहुत अच्छे तरीके से, ठीक है। Thank you so much, bye, take care, have a very good day ahead, bye.